हेलो फ्रेंड्स, आज से हम लोग SIMPLE INTEREST की सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इसमें हम लोग SIMPLE INTEREST से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट्स होंगे उनको हम लोग इसमें सॉल्व करना सीखेंगे। ठीक है गाइज, तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज़ अपनी क्वेरीज वगैरह के लिए इस फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। फ्रेंड्स, SIMPLE INTEREST को समझने से पहले मैं आपसे कहूँगा कि प्लीज़ आप पहले percentage के लेक्चर्स जो मैंने बनाए हुए हैं, नाइन लेक्चर्स हैं percentage पे, आप उनको एक बार देख लीजिए। एंड profit and loss में मैंने उन लेक्चर्स से जो भी कॉन्सेप्ट्स थे उनको यूज़ किया था profit and loss में, तो प्लीज़ पहले मैं आपसे कहूँगा कि आप इन दोनों ही लेक्चर्स को एक बार देख लीजिए। ठीक है, तो SIMPLE INTEREST में हम लोग चलिए सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनको सीख लेते हैं। देखिए, SIMPLE INTEREST में सबसे पहले आप चीज़ें समझ लीजिए कि SIMPLE INTEREST होता क्या है या फिर कैसे ये बनता है। तो कोई भी अमाउंट जो हम लोग अपना बहुत सिंपल टर्म्स में अगर कहूँ कि हम लोग बैंक में पैसा जमा करते हैं तो हम लोगों को जो बैंक वापस उस पैसे को वहाँ पर रखने के लिए देती है वो क्या देती है, SIMPLE INTEREST देती है। ठीक है, जैसे कि हमने कुछ अमाउंट जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं कि प्रिंसिपल अमाउंट है। ठीक है, तो जो प्रिंसिपल अमाउंट हम लोग बैंक में रखते हैं तो उस बैंक में जितनी अवधि के लिए, जितने टाइम पीरियड के लिए रखते हैं हम लोग बैंक में, उतने टाइम पीरियड के लिए उस प्रिंसिपल अमाउंट का कुछ रेट, कुछ percentage उसका वो बैंक हमें वापस कर देती है। तो प्रिंसिपल का कुछ अमाउंट जो हमें वापस करती है वही हमें इंटरेस्ट के फॉर्म में वो हमें बैंक दे देती है। ठीक है, तो जो बैंक हमें वापस देती है वो किस फॉर्म में देती है, SIMPLE INTEREST के फॉर्म में देती है। क्योंकि इस लेक्चर में हम लोग SIMPLE INTEREST के बारे में पढ़ रहे हैं तो SIMPLE INTEREST के बारे में ही सीखेंगे। compound interest के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, इसके बाद लेक्चर सीरीज compound interest पे होगी। तो सबसे पहले अभी आज हम लोग SIMPLE INTEREST को सीखने वाले हैं। तो SIMPLE INTEREST का जो सबसे इजी फॉर्मूला होता है, जो सबसे यूजफुल होता है, उसको समझ लीजिए। SIMPLE INTEREST इक्वल टू किसके बराबर होता है, जो भी प्रिंसिपल अमाउंट या जो भी रुपए हमने बैंक को दिए मल्टीप्लाइड विथ कितने टाइम के लिए दिए, मल्टीप्लाइड विथ बैंक ने उस पर कितनी रेट, कितना परसेंट इंटरेस्ट उस पर लगाया। और ये क्योंकि रेट percentage होता है तो percentage की अगर हम बात करें कि चार परसेंट है तो ऐसे भी सही है, लेकिन अगर सिर्फ हम चार वैल्यू रखना चाहते हैं, percentage यहाँ पर नहीं यूज़ करते हैं, तो उस percentage को हम लोग ratio में कन्वर्ट करने के लिए पहले से ही सौ यहाँ पर डिवाइड कर लेते हैं। ठीक है, तो SIMPLE INTEREST के लिए ये बहुत ही एक ईजी सा फॉर्मूला होता है जो बहुत ही हम लोग एट्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। अब देखिए, इसको कभी भी इस तरह से यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं करने को आपको मिलेगा। आप इसको यूज़ कैसे करेंगे वो मैं आपको समझा देता हूँ। <clears throat> देखिए, सबसे इसको जो सबसे ज़्यादा यूज़ कैसे किया जाता है, इन दोनों टर्म्स का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। ठीक है, आर और टी, आर यानी कि rate of interest multiplied with how much time के लिए वो रखा गया। ठीक है, आर और टी का मल्टीप्लिकेशन जो होता है इसके बराबर हम लोग किसको रखते हैं, बाकी चीज़ों को। ठीक है, तो आर और टी के बराबर बाकी चीज़ों को रख देते हैं। तो यहाँ पर क्या आ गया, SIMPLE INTEREST अपॉन में पी यानी कि कितना प्रिंसिपल हम लोगों ने लिया, और यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में क्या चला जाता है, हंड्रेड। ठीक है, तो देखिए ये कुछ फॉर्मूला थोड़ा सा सेम फॉर्मूले से ही हम लोगों ने कुछ नई चीज़ डिराइव कर ली है, वो क्या है, रेट मल्टीप्लाइड विद टाइम। आपको ये याद रखना है, आप ये बहुत टाइम तक याद रखते हैं। अब आप इस चीज़ को अगर याद रखेंगे तो आपको और थोड़ा आसानी होगी क्वेश्चन सॉल्व करने में।
ये क्या है, rate multiplied with time is equal to कितना SIMPLE INTEREST, और वो SIMPLE INTEREST किस पे मिलता है, कितने प्रिंसिपल पे, ठीक है। इसको कुछ इस तरह से भी याद रख लीजिए। यहाँ पे आर टी यानी कि रेट और time multiplied with is equal to किसके बराबर है, कितना SIMPLE INTEREST और वो किस प्रिंसिपल पे मिला है, ये चीज, ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड। हंड्रेड कब मल्टीप्लाई करेंगे, जब यहाँ पर रेट जो है वो percentage में ना होकर सिर्फ एक वैल्यू के फॉर्म में लिखा जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे इसको फोर percentage लिखते हैं तो फिर यहाँ पे हंड्रेड आप हटा लेंगे, ठीक है। ये छोटी सी बातें आप इसको याद रखिएगा। तो चलिए इस पे बेस्ड कुछ बेसिक क्वेश्चंस देखते हैं कैसे हम लोग इनको सॉल्व करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि डेढ़ सौ रुपये ब्याज प्राप्त करने के लिए कितने रुपए को छः महीने के लिए चार प्रतिशत ब्याज दर पर देना होगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन को अभी मैंने जो फॉर्मूला बताया है सेम फॉर्मूला ही इस पे अप्लाई हो जाएगा। इसमें क्या है, SIMPLE INTEREST मैंने जो फॉर्मूला बताया था एक बार उसको फिर से लिख देता हूँ। Simple interest upon principal amount is equal multiplied with hundred is equal to rate into time, ठीक है। देखिए कुछ चीज़ें और यहाँ पर जान लीजिए, ये तो percentage में वैल्यू होती है कि उसका जस्ट अमाउंट कितना लिखना है। यहाँ पर टाइम जो होता है वो हमेशा ईयर वाइज है। अगर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट वो कैसा है, ईयरली है, तो यहाँ पर जो टाइम होगा वो ईयर्स में होगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़ और इसमें बाकी चीज़ें आपको पता है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन चलिए इसी फॉर्मूले से ही सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्या है, इसमें रेट पूछा गया तो रेट की वैल्यू मैंने कितनी रखी कि चार प्रतिशत ब्याज दर पर है, तो फोर परसेंट यहाँ पे फोर मैंने इसकी वैल्यू फोर रख दी, ठीक है। टाइम गिवन है कितना, सिक्स मंथ्स, तो सिक्स मंथ्स को मैं ईयर में कन्वर्ट करूंगा तो वो कितना हो जाएगा कि आधे साल के लिए, ठीक है। इज इक्वल टू क्या होगा, SIMPLE INTEREST वो मुझे कितना चाहिए, डेढ़ सौ रुपये। डेढ़ सौ रुपये मुझे छः महीने में SIMPLE INTEREST चाहिए, तो प्रिंसिपल अमाउंट पूछा गया वो कितना होगा, तो ये मैंने इसको मान लिया, ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड। तो पी की वैल्यू मुझे निकालनी है, तो ये देखिए कैसे हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, दो से इसको आप काट दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, सेवेंटी फाइव। तो पी की वैल्यू कितनी आ गई, सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको छः महीने के लिए रखने पड़ेंगे। अगर ब्याज दर चार परसेंट की है तो पिछहत्तर सौ रुपये पर चार परसेंट पे मुझे डेढ़ सौ रुपये छः महीने में मिल जाएगा, ठीक है। देखिए ये सारे क्वेश्चन जो हैं ये मैंने लास्ट ईयर प्रीवियस ईयर्स में जो भी आए हुए क्वेश्चन हैं उन्हीं को लिया हुआ है। ये टू थाउजेंड में जो क्वेश्चन पूछा गया था SSC CGL में उसका ये क्वेश्चन है। इसी टाइप के और क्वेश्चंस को देखते हैं गाइज। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सोलह सौ रुपये की धनराशि पर दो वर्ष तीन महीने का साधारण ब्याज दो सौ बावन रुपये है, ठीक है। ब्याज की दर बताइए। तो सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ पर SIMPLE INTEREST कितना है, two fifty two in two years and three months, ठीक है। The rate of interest per annum is asked, okay. So what we do is R into T is equal to कितना होगा आपका, S I simple interest upon में टोटल प्रिंसिपल मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, ठीक है। ये फॉर्मूला है, अब इसको आप यूज कर लीजिए। तो आर आपको पूछा गया है, ठीक है, ब्याज की दर पूछी गई है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा गया, तो आर आपको निकालना है, तो आर को आर जैसे रखिए। टाइम मैंने बताया कि पर एनम पूछी गई है, ईयरली पूछी गई है कितनी होगी, तो टाइम को आपको किस में रखना पड़ेगा, ईयर वाइज। तो ईयर में दो साल तो ठीक है, लेकिन ये थ्री मंथ्स तो ठीक नहीं है, तो थ्री मंथ्स को आप कन्वर्ट कर लीजिए। कितने टोटल मंथ्स होते हैं, बारह, तो ये तीन से बारह को डिवाइड कर दिया तो ये कितना हो जाएगा आपका, ईयर्स में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। दो सही तीन बटे बारह is equal to simple interest आपको कितना मिलता है, दो सौ बावन रुपये, और टोटल कितने पे, सोलह सौ रुपये पर, ठीक है। तो सोलह सौ रुपये पर आपको कितना मिलता है, दो सौ बावन SIMPLE INTEREST मिलता है, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड। तो ये दोनों जीरो से दोनों जीरो कट जाएगा, इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो दो से कट जाएगा इस सीधे से, तो ये आठ बार और ये दो से कटेगा कितना, वन वन फोर एक सौ, सॉरी एक सौ, ये कितने बार जाएगा, वन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, वन ट्वेंटी सिक्स, ये एक बार और दो से कट जाएगा तो ये कितना आ जाएगा सिक्सटी थ्री, और यहाँ पर कितना आ जाएगा फोर, ठीक है। अब इसको फर्दर आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो तीन से बारह कट जाएगा तो ये एक बटे चार आ गया, तो इसको आप और लिखेंगे तो कैसे लिख सकते हैं, चार दूनी आठ और एक नौ, तो नौ बटे चार बराबर कितना आ गया सिक्सटी थ्री बाई फोर, तो फोर से फोर कट जाएगा तो ये नौ से कटेगा तो ये कितना आ जाएगा सेवन, तो आर की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी सेवन परसेंट, ठीक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका कितना आ गया कि सेवन परसेंट रहा होगा, ठीक है। तो देखिए इसी तरह से इसी एक फॉर्मूले से आपके नाइन्टी परसेंट जो क्वेश्चंस होंगे वो सॉल्व हो जाएंगे, बाकी जो टेन परसेंट क्वेश्चंस होंगे उनके लिए मैं आपको और तरीके बताऊंगा। तो चलिए इसी पे बेस्ड कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं। <clears throat> अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अठारह in what time will eighteen sixty amount to twenty six forty one point two at simple interest twelve percent per annum, ठीक है। तो आपको बताना है कि कितने समय में अठारह सौ साठ रुपये जो हैं वो छब्बीस सौ इकतालीस दशमलव बीस रुपये बन जाएंगे अगर आपकी वार्षिक ब्याज दर कितनी है बारह प्रतिशत, ठीक है। तो देखिए आपको मैंने फॉर्मूला बताया कि आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है ट्वेल्व परसेंट, ठीक है, बारह प्रतिशत गिवन है, टाइम आपसे पूछा गया है इज इक्वल टू कितनी वैल्यू हो जाएगी, तो छब्बीस सौ इकतालीस आपका टोटल अमाउंट हो जाए और इनिशियली कितना था अठारह सौ साठ, तो आप इसको घटा लीजिए तो ये कितना आ जाएगा, यहाँ पर आपका वैल्यू आ जाएगी एट सेवन, ठीक है। तो ये आपका आ गया कि seven eight one point two इतना अमाउंट आपका इंटरेस्ट के फॉर्म में डायरेक्टली आपको मिला रहा होगा, ठीक है। तो seven eight one point two ये आपका इंटरेस्ट मिला होगा कितने में से, वन एट सिक्स जीरो, इतने रुपीस पर, इतने प्रिंसिपल पर आपको इतना अमाउंट इंटरेस्ट मिला होगा, ठीक है, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड। तो यहाँ से आप टी की वैल्यू निकाल लेंगे तो टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो ये एक पॉइंट से ये एक पॉइंट एक जीरो कट जाएगा और एक जीरो ये ऐसे कट जाएगा, ठीक है। तो अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए बारह से क्या ये डायरेक्टली कट जाएगा, तो बारह पंचे साठ, बारह छंग बहत्तर, तो यहाँ पे कितना बचा छः, तो बारह पंचे साठ और यहाँ पे ये कितना बच, एक बार और जाएगा तो सिक्स फिफ्टी वन ये आपका ऊपर आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वन एट सिक्स है और यहाँ पे सिक्स फिफ्टी वन है, तो ये देखिए किससे कट सकता है, आ, ये तीन से कट जाएगा, तीन से काट लीजिए इसको, तो तीन से कटेगा कितनी बार जाएगा, ये नीचे जाएगा छः बार और तीन बार, ये कितनी बार जाएगा तीन दूनी छः, तीन एकम तीन और सात, ठीक है। तो तो इसकी अप्रॉक्स वैल्यू आप लगभग देख लीजिए कितनी आ जाएगी। तो तिरसठ है तो ऑप्शंस आप चेक कर सकते हैं, तो तीन बार तो जाएगी नहीं, एक सौ अस्सी से तो काफ़ी ऊपर है, और छः चौको चौबीस, दो सौ चालीस से नीचे है। तो इसका आंसर आप इससे ऑप्शन से अप्रॉक्स निकाल सकते हैं कि साढ़े तीन साल इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। एग्जैक्ट आंसर नहीं आ रहा है, अप्रॉक्स में इसकी वैल्यू कितनी आएगी, साढ़े तीन साल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वह राशि क्या होगी जिस पर पाँच वर्षों में छः प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से साठ रुपये साधारण ब्याज मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि कितनी राशि क्या होगी जिस पर कि पाँच वर्षों में छः प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से साधारण ब्याज मिलता है। तो आपको रेट दिया हुआ है सिक्स और आपसे टाइम भी गिवन है six years, six percent per annum दिया हुआ है और फाइव ईयर्स के लिए दिया है, तो आर और टी आपको गिवन है। SIMPLE INTEREST भी गिवन है कि सिक्सटी आपको मिलनी चाहिए साधारण ब्याज, ठीक है। तो साठ ये भी हो गया। प्रिंसिपल अमाउंट आपसे पूछा गया है तो हंड्रेड से आपने इसको मल्टीप्लाई किया, पी की वैल्यू आप सीधे से निकाल लेंगे। तो देखिए छः पंचे तीस, तीस से आप इसको काट दीजिए तो दो बार, तो पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो सौ रुपये आपकी जो है अमाउंट पर आपको साठ रुपये ब्याज मिल जाएगा, ठीक है। इसका आंसर आपका क्या आ जाएगा, दो सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी धनराशि को पाँच प्रतिशत वार्षिक, वार्षिक का मतलब यहाँ पे दिया हुआ कि तीन सौ पैंसठ दिन मानने हैं, साधारण ब्याज की दर से उधार दिया जाता है जिससे उसे ब्याज के रूप में दो रुपए प्रतिदिन प्राप्त होते हैं। तो धनराशि बताइए। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसको करने के दो तरीके होते हैं, एक बहुत ही लेंदी मेथड है, एक बहुत ही ईजी मेथड है। लेंदी मेथड में लोग आपको क्या समझाएंगे कि दो रुपये आपको ब्याज गिवन है, आपको प्रतिदिन यानी एक दिन के लिए यह वैल्यू बताई गई है, तो एक दिन को आप क्या कन्वर्ट कीजिए, ईयर्स में कन्वर्ट करेंगे, एक दिन की वैल्यू क्या आएगी। या तो आप इस तरह से कर सकते हैं, या फिर आप क्या करिए, आपको पता है कि प्रतिदिन दो रुपए मिलने हैं, तो तीन सौ पैंसठ दिनों की बात है, तो तीन सौ पैंसठ में आप प्रतिदिन अगर दो रुपए मिल रहे हैं तो साल में आप देख लीजिए कितने मिलेंगे। तो साल में कितने मिलेंगे, इसका जस्ट डबल कर दीजिए तो वन, छः दूनी बारह और एक तेरह, एक तीन दूनी छः और एक सात, सात सौ तीस रुपये आपको टोटल पर ईयर मिल रहे हैं, ठीक है। तो आपको क्या है कि जिससे उसे ब्याज के रूप में दो रुपये प्रतिदिन मिल रहे हैं, तो आपने कहा दो रुपये प्रतिदिन का मतलब क्या होता है कि सात सौ तीस रुपये साल भर में आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो सात सौ तीस रुपये आपने यहाँ पर लिखा और प्रतिदिन की जगह यहाँ पर आपका क्या हो गया, वन ईयर, ठीक है। अब आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, पाँच परसेंट, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट से आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया, is equal to seven thirty upon में प्रिंसिपल अमाउंट पूछा गया था कितनी धनराशि बताइए, तो धनराशि की जगह पे पी मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, ठीक है। तो अब आपका इसका आंसर कितना जाएगा, पाँच से आपने इस एक जीरो को काटा तो ये दो बार गया, तो पी की वैल्यू कितनी आ गई, तिहत्तर का दुगना कर दीजिए छः, सात दूनी चौदह, तो वन फोर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। यानी कि आपका इसका प्रिंसिपल अमाउंट कितना आ गया कि चौदह हज़ार छः सौ रुपये जब वह जमा करेगा बैंक में तो उसे प्रतिदिन दो रुपये के हिसाब से मिल जाएगी धनराशि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस।
अब देखिए इसके बाद ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 400 रुपए की राशि में चार वर्ष में 480 रुपए हो जाती है। कि 400 रुपए की राशि जो है 400 रुपीज़ जो है वो अमाउंट 480 रुपए हो जाते हैं चार साल में, ठीक है। What will it amount to if the rate of interest is increase by two percent, ठीक है। ये पूछा गया है कि दो प्रतिशत अगर दर से बढ़ा दी जाए, दर अगर दो प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो नया मिश्रधन क्या होगा, यानी कि अब कितना अमाउंट हो जाएगा। तो यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये समझ लीजिए कि जो आपका रेट, जो भी SIMPLE INTEREST होता है, जो SIMPLE INTEREST होता है वो हर साल आपका कैसा रहता है, सेम रहता है, ठीक है। हर साल आपका जितना SIMPLE INTEREST मिलता है वो सेम रहता है। ऐसा नहीं होता है कि जो आपको पहली साल SIMPLE INTEREST दिया गया, जैसा कि अगर मैं कहूँ कि 500 का 10 परसेंट यानी कि 50 पे आपको SIMPLE INTEREST दिया गया, तो अगले साल 500 पे मिलेगा ही मिलेगा और इस ब्याज पे भी मिलने लगेगा, ऐसा कभी नहीं होता है। जो SIMPLE INTEREST होता है उसमें क्या होता है, आपका जो एक बार आपने प्रिंसिपल अमाउंट जमा किया बस उसी पे ही आपको हर साल क्या होता है, SIMPLE INTEREST मिलता रहता है। यानी कि अगर पहले साल आपको 50 मिला है तो अगले साल भी 50 मिलेगा और ऐसे ही हर साल तक 50 मिलेगा। यानी कि SIMPLE INTEREST क्या होता है, हर साल आपका सेम रहता है, ठीक है। तो इसी वजह से इस तरह के क्वेश्चंस में कभी भी आपसे कहा जाए कि चार वर्ष में 480 हो जाती है, ठीक है, तो आप इसका मतलब निकाल लीजिए क्या होता है कि अगर चार सौ रुपये चार सौ अस्सी हो जाते हैं, यानी कि आपको कितना इंटरेस्ट मिला, अस्सी रुपये का इंटरेस्ट मिला, ठीक है। और ये कितने टाइम पे, चार वर्ष में, चार वर्ष में आपको इंटरेस्ट कितना मिला, अस्सी रुपए, ठीक है। तो एक वर्ष में कितना मिला होगा, एक वर्ष में आपको मिला होगा बीस रुपए, ठीक है। मैंने चार से डिवाइड कर दिया तो चार वर्ष में अस्सी था तो एक वर्ष में कितना हो गया, बीस। तो अब आप हर चीज़ को बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। आप हर बार जैसे चार वर्ष के लिए फॉर्मूला लगाते तो आप सीधे से क्या करेंगे, एक वर्ष के लिए फॉर्मूला लगाएंगे। और इनफैक्ट मैं तो कहूँगा आपको यहाँ पे फॉर्मूला लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब बात एक वर्ष की होती है तो सीधे से आपका इंटरेस्ट में वैल्यू आपकी आ जाएगी। देखिए चार सौ रुपये था, चार सौ रुपये का कितना प्रतिशत होता कि एक साल में वो बीस रुपये देता, तो चार सौ का देखिए दस परसेंट अगर मैं कहूँ सीधी सी वैल्यू में निकालूं तो दस परसेंट चार सौ का कितना होता है, चालीस रुपये। लेकिन मुझे मिल कितना रहा है, बीस रुपये, यानी कि आधा। तो दस परसेंट ना होके वो कितना रहा होगा, पाँच परसेंट रहा होगा, ठीक है। तो इनिशियली जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था वो कितना था, पाँच परसेंट। अब उसमें क्या कहा गया है कि दो प्रतिशत बढ़ा दिया जाए, तो दो प्रतिशत अगर बढ़ा दिया जाएगा तो कितना हो जाएगा, सात प्रतिशत हो जाएगा। तो यदि ब्याज की दर दो प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो नया मिश्रधन बताइए, तो नया मिश्रधन कितना होगा, सात प्रतिशत की दर से हर साल अब उसको कितना मिलेगा, सात प्रतिशत की दर से आपने निकाल लिया कि कितना मिलेगा, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस रुपये अब उसको मिलेगा। जहां पहले कितना मिल रहा था, बीस रुपये मिल रहा था हर साल, तो अब उसको कितना मिलेगा, अट्ठाईस रुपये मिलेगा। और ऐसे कितने साल उसको टोटल उसने जमा रखे थे, चार साल। तो अब नया मिश्रधन कितना होता, चार दूनी अस्सी और आठ चौक बत्तीस, यानी कि एक सौ बारह रुपये उसको और एक्स्ट्रा मिले होते। तो चार सौ से नया मिश्रधन पूछा है, क्योंकि इसने इंटरेस्ट तो पूछा नहीं कि कितना इंटरेस्ट मिलता है, नया मिश्रधन या फिर अमाउंट पूछा था, what will it amount to, यानी कि कितना अमाउंट हो जाता। तो एक सौ बारह आप इसमें ऐड कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह रुपये उसके पास इस समय होते अगर उसमें दो प्रतिशत की ब्याज दर और बढ़ गई होती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि <clears throat> पंद्रह सौ रुपये की धनराशि पर तीन वर्षों का दो विभिन्न स्रोतों से प्राप्त ब्याज का अंतर तेरह रुपये पचास पैसे है, तो उनकी ब्याज दरों का अंतर आपको बताना है, ठीक है। तो पंद्रह सौ रुपये की धनराशि पर तीन वर्षों का दो विभिन्न स्रोतों से ब्याज का अंतर कितना है, तेरह रुपये पचास पैसे है। तो देखिए इसमें क्या कर सकता हूँ कि अगर मैं मानूँ कि पहले किसी स्रोत से आर वन ब्याज दर रही होगी तो दूसरे वाले से कितनी रही होगी आर टू, तो दोनों का अंतर से ही मुझे ब्याज पता है, तो कोई एक ज़्यादा रही होगी कोई एक कम रही होगी, तो जिसकी वजह से ज़्यादा हो रहा होगा एक की वजह से थोड़ा कम, तो इन दोनों का अंतर ही तो मुझे दिया गया है कि प्राप्त ब्याजों का अंतर गिवन है तेरह रुपये पचास पैसे, ठीक है। तो इन दोनों का अंतर ही मेरा एग्जैक्ट आंसर दे देगा। तो R one minus R two को ही मैं लेके चलता हूँ कि R one minus R two यही ब्याज दर है, जितनी एक्स्ट्रा रही होगी ब्याज दर उसी की वजह से तेरह रुपये पचास पैसे एक्स्ट्रा मुझे मिल गया है। तो R one minus R two multiplied with time, तो टाइम कितना है तीन वर्षों का, तो यहाँ पे तीन इज इक्वल टू कितना ब्याज मुझे मिला है एक्स्ट्रा तेरह रुपये पचास पैसे। देखिए अंतर का मतलब क्या होता है कि कितना ज़्यादा है। जैसे मैं कहूँ कि ये अगर पाँच फुट है और ये कितना है तीन फुट है, तो इन दोनों में कितने का अंतर है, दो फुट का अंतर है, यानी कि ये कितना ज़्यादा है इससे कितना एक्स्ट्रा है, दो फुट एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो सिमिलरली चीज़ यहाँ पर भी है कि आपको जब भी पूछा क्या गया, देखिए ब्याज दरों का अंतर ही पूछा गया है, तो ब्याज दरों का अंतर ही मैं लेके डायरेक्टली चलता हूँ। तो जो ब्याज दरों का अंतर था उसी की वजह से दरों में जो अंतर था उसी वजह से ही ब्याज में भी अंतर आया है, ठीक है। तो R one minus R two multiplied with three is equal to कितना हो जाएगा, कितने रुपए का अंतर आया तेरह दशमलव पाँच रुपए का, और कितने रुपए पे पंद्रह सौ रुपए पे मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो आपके कट गई, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी। तो R one minus R two की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसको आप डिवाइड कर लीजिए, तो तेरह दशमलव पाँच बटे तीन मल्टीप्लाइड विथ पंद्रह, तो देखिए तीन से काट दीजिए इसको, दशमलव आप हटा लीजिए, वन अपॉइंट टेन कर लीजिए, ठीक है। तो एक सौ पैंतीस को तीन से काटेंगे तो कितना आ जाएगा, पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस होता है, और पैंतालीस को पंद्रह से काट दीजिए, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो थ्री बाई टेन यानी कि इसकी वैल्यू सीधे से कितनी आ जाएगी, पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है। तो ब्याज दरों का अंतर कितना आ गया मेरा सीधे से पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है। ये आपका आंसर आ जाएगा पॉइंट थ्री परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइज। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कोई राशि साधारण ब्याज की किसी वार्षिक दर से तीन वर्ष में स्वयं की सात बटे छह गुना हो जाती है। देखिए इस सवाल को करने का बहुत ही आसान तरीका होता है, इसको आप समझ लीजिए कैसे इसको करते हैं। जब भी ऐसा कहे कि सात बटे छः गुना हो जाती है या फिर इस तरह का क्वेश्चन हो, तो जो भी अपॉन में हो सात बटे छः लिखा है, तो मैं मान लेता हूँ कि अगर मेरी इनिशियली जो अमाउंट था मेरा अगर छः रुपये रहा होता तो तीन वर्षों में, तीन ईयर्स में कितना हो जाता, सात बटे छः गुना होता, तो यानी कि सात हो जाता।
तो प्रिंसिपल अमाउंट जो मेरा था वो कितना था, छः रुपये, और मेरा जो अमाउंट मुझे मिला वो कितना मिला, सात रुपये। तो एक रुपये जो है यही मुझे ब्याज के फॉर्म में मिला होगा, ठीक है। तो छः से सात हो गई, तो एक रुपये जो मुझे ब्याज के फॉर्म में मिला, ये जो मेरा ब्याज है या फिर ये मैं कहूँ SIMPLE INTEREST जो मुझे मिला है, ये कितने टाइम पे मिला है, थ्री इयर्स में मुझे मिला हुआ है, ठीक है। तो दर मुझे बतानी है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ही मेरे से पूछा गया है। तो मैं अब, अब यहाँ पे अपना फॉर्मूला लगा दूंगा कि आर मल्टीप्लाइड विथ कितने समय में, तीन साल में, तो R into three is equal to कितना मिला है मुझे, एक रुपये मिला है, कितने में से, छः में से, ठीक है। छः रुपये जब मैंने अमाउंट रखा था तो एक रुपये मिला, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, ठीक है। तो अब आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, देखिए तीन से यहाँ पे नीचे आ जाएगा तो हंड्रेड यहाँ पे अपॉन में कितना हो जाएगा, एटीन, ठीक है। तो अब यहाँ पर अट्ठारह को एक बटे अट्ठारह आपको अगर याद हो कि एक बटे अट्ठारह मैंने आपको बताया था कितना होता है, पाँच सही पाँच बटे नौ प्रतिशत, ठीक है। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली भी इसका आंसर लिख सकते हैं, या फिर आप क्या कीजिए, आप इसको डिवाइड कर लीजिए। तो अट्ठारह पंचे नब्बे और दस बचेगा, तो दस बटे अट्ठारह लिखूँ या फिर मैं क्या लिखूंगा, पाँच बटे नौ, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर कितना आ जाएगा कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना रहा होगा, पाँच सही पाँच बटे नौ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए गाइस, कि किस वार्षिक प्रतिशत की दर से किसी राशि का दस वर्षों में साधारण ब्याज मूलधन का दो बटे पाँच हो जाएगा। तो मैंने अभी आपको बताया था इस तरह क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। आप मान लीजिए कि इनिशियली आपका मूलधन कितना था, पाँच था, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में कह क्या रहा है कि साधारण ब्याज मूलधन का दो बटे पाँच होगा। तो मूलधन अगर मेरा पाँच था तो साधारण ब्याज मेरा कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो साधारण ब्याज जब दो हो जाएगा तो अमाउंट मुझे कितना मिलेगा, सेवन, ठीक है। तो अमाउंट मुझे कितना मिला है, सेवन। तो अब ये कितने समय में मिला है, दस वर्षों में। तो टेन ईयर्स में मुझे कितना मिला है इंटरेस्ट, दो रुपये मिला है, जबकि मेरा प्रिंसिपल अमाउंट कितना था, पाँच, ठीक है। तो अब मैं इसमें भी क्या पूछा गया, दर ही पूछी गई, तो मैं दर के लिए फॉर्मूला लगा देता हूँ, आर मल्टीप्लाइड विद कितने समय में, दस सालों में कितना मिला अमाउंट मुझे, दो रुपये, कितने में से, पाँच में से, ठीक है। तो पाँच में से मिला मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, तो ये कितना आ जाएगा, इस एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, इस पाँच से कट जाएगा दो बार, ठीक है। तो आर की वैल्यू आपकी सीधे से कितनी आ गई, चार प्रतिशत, ठीक है। आपका आंसर कितना आ जाएगा, फोर परसेंट आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस। अब देखिए ये भी उसी टाइप का ही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा अलग है। इसमें क्या है कि एक निश्चित राशि के लिए छह सही एक बटे चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज पर कितने समय में दोगुनी हो जाएगी। देखिए इसमें क्या कहा गया क्वेश्चन में, इसमें ना आपको इनिशियल कितना था ना फाइनल कितना कहा गया, आपको सिर्फ क्या दिया गया है कि दर दी गई है कि छह सही एक बटे चार प्रतिशत की दर है। उसमें आपको क्या बताना है कि कितने समय में, समय आपको बताना है, टाइम कितना लगेगा कि आपका जो अमाउंट है वो कितना हो जाए, डबल हो जाए। तो मैं जब भी डबल करने को बोला गया तो मैं मानूंगा कि इनिशियली पहले कितना था, एक था, तो डबल होने के लिए दो होना पड़ेगा, यानी कि कितना इंटरेस्ट मिल जाए, एक और इंटरेस्ट मिल जाए, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करूंगा कि एक इंटरेस्ट मुझे मिला है और इनिशियली कितना था, एक ही था, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, और यहाँ पर क्या है, दर कितनी गई गई है, छह सही एक बटे चार, या फिर इसको मैं लिखूंगा तो कितना, पच्चीस बटे पच्चीस बटे चार, ठीक है, इसको कितना लिख सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं सौ तो पहले से ही कर चुका हूँ, तो इसको बस ठीक से सॉल्व कर लिख लेता हूँ। तो छः से एक बटे चार को छः चौको चौबीस और एक पच्चीस, तो पच्चीस बटे चार ये मेरी दर कही गई है। टाइम ही मेरे से पूछा गया है, तो टाइम मेरा कितना आ जाएगा, टाइम को आप सॉल्व कर लीजिए, तो ये कितना आ जाएगा, चार से इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो four multiplied with hundred divided by twenty five, तो ट्वेंटी फाइव से ये हंड्रेड कट जाएगा, तो ये कितनी बार जाएगा, चार बार, तो चार चौको सोलह, तो इसका मतलब मेरा आंसर कितना आ जाएगा कि सोलह साल में जो भी मेरा अमाउंट होगा वो कितना हो जाएगा, डबल हो जाएगा, अगर मेरी वार्षिक दर कितनी है, छः सही एक बटे चार प्रतिशत, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको इनिशियल और फाइनल जो वैल्यूज़ हैं उनको मानना आना चाहिए कि आप कैसी वैल्यूज़ माने जिससे कि आपका आंसर बहुत ही ईजिली आ जाए। बाकी आपको मैंने एक फॉर्मूला बताया कि rate multiplied with time is equal to कितना SIMPLE INTEREST हुआ डिवाइडेड बाई कितनी अमाउंट, कितना प्रिंसिपल अमाउंट आपने लिया था उस पर, ठीक है, कितना प्रिंसिपल अमाउंट लिया था उस पर कितना SIMPLE INTEREST आपको मिला मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड। इस हंड्रेड का जब आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो अब आपको इस रेट को सिर्फ वैल्यू रखनी है, उसको percentage को ratio में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। जब आप उसको अगर percentage को ratio में कन्वर्ट कर रहे हैं तो इस सौ को यहाँ से हटा लीजिए। तो इस तरह के क्वेश्चंस को मैं ऐसे आसानी से सॉल्व कर सकता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइज। अब देखिए ये भी कुछ उसी तरह का क्वेश्चन है। इसमें क्या कह रहा है कि साधारण ब्याज की वह दर क्या होगी जिससे कोई राशि सोलह सही दो बटे तीन वर्ष में दोगुनी हो जाए। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया उसने, इसमें इस बार उसने वर्ष दे दिया और रेट पूछा है, तो मैं रेट को आर मानूंगा, वर्ष कितना है सोलह सही दो बटे तीन को मैं कैसे लिख सकता हूँ, सोलह बत्तीस सोलह तीन अड़तालीस और दो पचास, तो पचास बटे तीन इसको मैं ये ईयर्स में लिख दिया मैंने, इज इक्वल टू दुगनी हो जाएगी, तो मैंने वही बताया था कि दोगुनी हो जाएगी तो कितना अमाउंट उसको मिलेगा इंटरेस्ट के फॉर्म में एक, जबकि उसका प्रिंसिपल कितना रहा होगा एक मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, ठीक है। तो ये काट लीजिए तो पचास से कटेगा सौ दो बार, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्स, यानी कि सिक्स परसेंट जब ब्याज दर होगी तब सोलह सही दो बटे तीन वर्ष में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर आपका कितना आ जाएगा छः, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि साधारण ब्याज दर से कोई राशि सात वर्ष में दोगुनी हो जाती है, ठीक है। आपको समय दे दिया है कि सात वर्ष में दोगुनी हो जाती है, उतनी ही राशि उसी ब्याज दर पर कितने वर्षों में चार गुनी हो जाएगी। तो पहले देखिए क्या कहा गया, दोगुनी हो जाती है सात वर्षों में, सेवन ईयर्स में कितनी हो जा रही है दोगुनी। तो इससे मैं आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल लेता हूँ। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इस पर कितनी हो जाएगी, R multiplied with seven years में कितनी, एक आपको ब्याज मिल रहा है, इनिशियल अमाउंट कितना है एक, ठीक है, प्रिंसिपल मैंने कितना दिया है एक मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड, तो आर आपकी दर कितनी आ गई सौ बटे सात, ठीक है। इसको आप सॉल्व मत कीजिए, इसको ऐसे ही यूज कर लीजिएगा। उसी ब्याज दर पर कितने वर्षों में पूछा गया है जो अमाउंट है वो चार गुना हो जाएगी, यानी इनिशियली एक था तो अब कितना हो जाएगा चार गुना हो जाए, तो इंटरेस्ट कितना मिलेगा मुझे तीन। तो अब इसके लिए उसने समय पूछा है कितना समय, तो यहाँ पर मैं मानूंगा कि टी समय में दर कितनी है सौ बटे सात बराबर कितना आ जाएगा कि तीन इंटरेस्ट मिले मुझे कितने पर, एक पर, मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड। तो ये सौ से ये सौ कट गया, टाइम की वैल्यू मुझे कितनी आ गई, सात त्रिक इक्कीस, यानी कि इक्कीस सालों में अगर वो इसी तरह से रहेगा तो कितना हो जाएगा, चार गुना अपने आप का हो जाएगा। ठीक है, इजी क्वेश्चन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइज। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी राशि पर पाँच प्रतिशत ब्याज की दर से तीन वर्षों और चार वर्षों में साधारण ब्याज में बयालीस रुपए का अंतर है, वह राशि बताइए। देखिए पाँच प्रतिशत आपको दर गिवन है, दर कितनी है, पाँच परसेंट है, और समय कितना है, तीन वर्षों और चार वर्षों में प्राप्त ब्याजों का अंतर। तो मैं ये कहता हूँ कि अगर तीन वर्ष में उसे कुछ मिला होगा तो क्योंकि मैंने आपको बताया कि हर साल कितना मिलता है, सेम मिलता है, तो अगर पहले साल एक्स मिला होगा, दूसरे साल एक्स मिला होगा, तीसरे साल एक्स मिला होगा और चौथे साल भी एक्स मिला होगा, ठीक है, तो तीन साल में थ्री एक्स मिला होगा और चार साल में कितना मिला होगा, फोर एक्स। तो तीन साल और चार सालों में ब्याजों का अंतर कितना आएगा, एक साल के ब्याज के अंतर के बराबर ही तो आएगा, एक्स ही तो आएगा, थ्री एक्स और फोर एक्स का अंतर। यानी कि ये उसने क्या कहा है कि एक साल में कितना ब्याज मिलता है वो उसने डायरेक्टली आपको दे दिया है। ठीक है, तो फाइव इंटू ये कितने समय का है, एक साल का ब्याज का अंतर है आपका, five into one is equal to साधारण ब्याज कितना है, forty two rupees divided by कितना आपका अमाउंट है, अमाउंट आपका कितना हो जाएगा, पी मल्टीप्लाइड विथ हंड्रेड। ठीक है, तो पी ही आपसे पूछा गया कि वह राशि बताओ जिस पर पाँच प्रतिशत की दर से तीन वर्षों और चार वर्षों के साधारण ब्याज में अंतर कितना है, बयालीस रुपए। तो पी की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, पी की वैल्यू आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तो ये कितना आ जाएगा, पाँच से काट दीजिए तो ये पाँच से कटेगा तो दस दो बार जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, एट फोर्टी। ठीक है, यानी कि आठ सौ चालीस रुपये जब आप लेंगे और उसको पाँच प्रतिशत की दर से लेंगे तो उससे ही मुझे तीन वर्षों या चार वर्षों में बोलूँ या फिर एक वर्ष में मुझे कितना ब्याज मिलेगा, बयालीस रुपये ब्याज के फॉर्म में मिल जाएगा। ठीक है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कौन सी धनराशि साधारण ब्याज से पाँच वर्षों में 520 और सात वर्षों में पाँच सौ अड़सठ हो जाएगी। अब देखिए अभी मैंने आपको बताया कि हर साल मुझे कितना इंटरेस्ट मिलता है, सेम इंटरेस्ट मिलता है, एक्स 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 करके इंटरेस्ट मिलता है। तो देखिए यहाँ पर उसने क्या कहा कि पाँच वर्षों में 520 है, यानी कि पाँच जब वर्ष मैंने ऐड किए तो 520 मुझे मिला है, तो ये कुछ फाइव टाइम्स एक्स के अमाउंट है। और जब सात वर्षों तक जोड़ा तो कितना मिला मुझे, सेवन एक्स की वैल्यू कितनी है, पाँच सौ अड़सठ। ठीक है, तो जब मैं इन दोनों को घटाऊंगा तो मुझे कितना दो एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि दो साल में कितना इंटरेस्ट रहा होगा। तो दो साल का इंटरेस्ट निकाल लेते हैं, तो ये आठ, छः में दो गया चार, पाँच से पाँच, तो ये अड़तालीस रुपये जो है दो सालों में मुझे इंटरेस्ट मिला है। तो मैं ये कहता हूँ कि दो सालों का इंटरेस्ट अड़तालीस रुपये है, तो एक साल का इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, चौबीस रुपये, यानी कि एक साल का इंटरेस्ट कितना है, चौबीस रुपये है। ठीक है, अब मुझे ये पता चल गया कि एक साल में मुझे चौबीस रुपये मिलता है, तो मुझे ये पता है कि पाँच सालों में कितना मिल रहा है, पाँच सौ बीस रुपये। तो पाँच सालों में मेरे अकॉर्डिंग मैं अब चेक करूं तो पाँच सालों में मेरे अकॉर्डिंग कितना होना चाहिए, एक सौ बीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस हो रहा है। तो मेरे अकॉर्डिंग जो SIMPLE INTEREST है एक सौ बीस रुपये होता है। लेकिन देखिए यहाँ पर कितना है पाँच सौ बीस, इसका मतलब कि पाँच सालों में जो अमाउंट पाँच सौ बीस हुआ है उसमें एक सौ बीस रुपये तो सिर्फ ब्याज का ही है। तो एक सौ बीस आप इसमें से घटा दीजिए तो ये कितना आ गया आपका चार सौ। इसका मतलब क्या हुआ कि चार सौ रुपये आपके पास इनिशियली रहे होंगे, उसी से ही आपने हर साल जब उस पर एक्स एक्स करके जोड़े होंगे तो जब पाँच साल जोड़ा होगा तो पाँच सौ बीस हो गया और सात साल जोड़ा तो कितना हो गया पाँच सौ अड़सठ। यानी कि इसमें जो एक सौ बीस रुपये है वो किसका है, डायरेक्टली इंटरेस्ट का है। तो इनिशियली धनराशि मेरे पास कितनी रही होगी, चार सौ रुपये रही होगी, तभी उस पर पाँच सौ बीस मेरा पाँच साल में और सात वर्षों में पाँच सौ अड़सठ रुपये हो गए होंगे। ठीक है, तो कौन से धनराशि रही होगी, चार सौ रुपये की धनराशि रही होगी। ठीक है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कौन कोई धनराशि साधारण ब्याज की किसी निश्चित दर पर दो वर्षों में सात सौ छप्पन रुपये और साढ़े तीन वर्षों में आठ सौ तिहत्तर रुपये हो जाती है। देखिए ये जो धनराशि दी होती है ये हमेशा मिश्र धन होता है। ठीक है, इवन अगर आपको ये इंटरेस्ट भी दिया हो तब भी आप इस क्वेश्चन को उसी तरीके से सॉल्व करते हैं, या फिर आपको ये मिश्र धन दिया है तब भी आप इस क्वेश्चन को उसी तरीके से सॉल्व करते हैं। देखिए SIMPLE INTEREST में आपका क्या होता है, SIMPLE INTEREST में जो आपका प्रिंसिपल होता है उसमें आपको SIMPLE INTEREST जोड़ते हैं तब आपको अमाउंट मिलता है। ठीक है, उसमें आपको SIMPLE INTEREST जोड़ना पड़ता है। ठीक है, तो अगर यहाँ पर सिंपल दो सालों का अमाउंट दिया है, दो सालों का मैं कहूँ पाँच साल का और सात साल का, तो आप जब इसको घटाते हैं दो अमाउंट्स को तो प्रिंसिपल अमाउंट तो हमेशा सेम रहता है, क्योंकि प्रिंसिपल अमाउंट हर साल चेंज नहीं होता है। ठीक है, तो प्रिंसिपल अमाउंट जब सेम रहता है तो जब आप दो सालों को घटाते हैं तो प्रिंसिपल तो वैसे भी कट जाता है, आपका अंतर सिर्फ SIMPLE INTEREST का ही आता है। SIMPLE INTEREST जो सात सालों में हुआ, SIMPLE INTEREST जो पाँच सालों में हुआ, तो अंतर आपका सिर्फ SIMPLE INTEREST में ही आता है। तो मैं कहूँ कि अगर आपको यहाँ पर चाहे तो वो मिश्रधन दिया हो, अमाउंट्स में अंतर दिया हो, या फिर आपको डायरेक्ट इंटरेस्ट दिया हो कि दो वर्षों में इंटरेस्ट इतना है, साढ़े तीन वर्षों में इंटरेस्ट इतना है, दोनों ही केसेस में आप क्या कीजिए, आप उन दोनों को घटा दीजिए। तो देखिए दो वर्षों में मेरे पास कितने रुपए हैं, सात सौ छप्पन, और साढ़े तीन वर्षों में मेरे पास कितने रुपए हैं, आठ सौ तिहत्तर। ठीक है, तो इन दोनों का आप अंतर निकाल लेंगे तो देखिए कितना आएगा, तेरह में से आप छः घटा दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, सात, यहाँ पर छः में से पाँच घटाएंगे एक, और आठ में सात घटाएंगे एक। ठीक है, तो ये कितना आ गया आपका एक सौ सत्रह। तो एक सौ सत्रह कितना है, डेढ़ वर्षों में आपका इंटरेस्ट जो है वो कितना है, एक सौ सत्रह। तो डेढ़ वर्ष को मैं ऐसे लिखूं तीन बटे दो में एक सौ सत्रह है, तो दो से आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो तीन वर्षों में कितना आ जाएगा आपका, डायरेक्टली तीन वर्षों में आपका आ जाएगा ये दो दो सौ चौंतीस, ठीक है। तो तीन वर्षों में दो सौ चौंतीस है, तो एक वर्ष में कितना आएगा, तीन से आप डिवाइड कर दीजिए तो कितना बार जाएगा, सात बार, सात त्रिक इक्कीस और दो तो आठ बार जाएगा। तो सेवेंटी एट रुपीज़ उसको एक साल में इंटरेस्ट मिलता है। तो अठहत्तर रुपये अगर उसको एक साल में मिलता है तो दो साल में कितना मिलेगा, अठहत्तर का दुगना कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, आठ दूनी सोलह छः हासिल लगा एक, सात सात चौदह और एक, एक सौ छप्पन रुपये उसे दो सालों में मिलेगा। तो उसके पास देखिए दो सालों में कितना अमाउंट हो गया था, सात सौ छप्पन, जिसमें से कि एक सौ छप्पन तो उसका सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट है, तो इससे आप घटा दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, छह सौ रुपये उसका इनिशियली अमाउंट रहा होगा, ठीक है। तो देखिए छह सौ रुपये पे उसको दो छह सौ रुपये पे दो सालों में एक सौ छप्पन हो रहा था, या फिर एक साल में कितना हो रहा था, अठहत्तर। तो अब आप इससे इसकी इंटरेस्ट निकाल सकते हैं। तो देखिए दस परसेंट अगर मैं इसका करता तो साठ रुपये मुझे इंटरेस्ट मिलता, ग्यारह परसेंट करने पे छाछठ रुपये, बारह छंग अठहत्तर होता है, यानी कि इसका आंसर कितना आ जाएगा कि बारह प्रतिशत वार्षिक दर रही होगी तभी मुझे अठहत्तर रुपये, छः सौ रुपये पे छः सौ रुपये का कितना परसेंट अठहत्तर रुपये होगा, इससे भी मैं डायरेक्ट आंसर निकाल सकता हूँ कि बारह परसेंट। हर बार मुझे R T is equal to इस फॉर्मूले का भी यूज़ नहीं करना है, अगर मैं उसको कैलकुलेशन को देख के समझ सकता हूँ तो मुझे बार बार इस फॉर्मूले को भी नहीं लिखना है। आप क्या कर सकते हैं, आप डायरेक्ट आइडिया से भी आंसर्स निकाल सकते हैं कि कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट रहा होगा, ठीक है।